नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का prabhat exam के YouTube channel में। और आज मैं आपके साथ उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ डिस्कस करने वाली हूँ। देखिए, इसमें उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय पद, इसके साथ ही पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक यानी कि क्लर्क पद, और उसके साथ ही पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा यानी कि अकाउंटेंट, तो इन तीन पदों पर नियुक्ति की जाने वाली है। ये नोटिफिकेशन 23 मार्च को रिलीज़ हुआ था। अब देखिए, इस नोटिफिकेशन की जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो इस वीडियो में आपको मिल जाएंगी कि क्या एज लिमिट रहने वाली है, एलिजिबिलिटी क्या है, इसके साथ ही आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, तो हर महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए यहाँ पे सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ लाते हैं जो किसी भी एग्जाम में क्लियर करने में आपको काफ़ी मदद कर सकती हैं। तो चलिए हम आज की वीडियो से शुरुआत करते हैं। इसमें सबसे पहले तो आपको ये टेबल दिया गया है, यहाँ पे आपको सारे पद मिल जाएंगे, उसके बाद उसका क्या वेतमान रहने वाला है और उसमें कितनी पदों की नियुक्ति की जाएगी। तो चलिए इस पर एक नज़र डालते हैं। इसमें सबसे पहले है पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय समूह ग। तो इसमें देखिए आपका जो ग्रेड पे है वो 4200 रुपये रहने वाला है और उत्तर प्रदेश पुलिस में आपको मिले हैं 295 पद। इसके साथ ही सतर्कता अधिष्ठान उत्तर प्रदेश लखनऊ इस डिपार्टमेंट में आपको मिले हैं 32 पद। इसके बाद जो अगली कैटेगरी है वो है उप निरीक्षक लिपिक यानी कि क्लर्क पद। तो इसमें देखिए जो ग्रेड पे रहने वाला है वो 2800 रुपये रहने वाला है और पहली लिस्ट में इसमें देखिए 624 पदों पर नियुक्ति की जाएगी और जो नेक्स्ट कैटेगरी है उसमें 20 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। इसके बाद जो अगली कैटेगरी है वो है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा यानी अकाउंटेंट। तो इसमें देखिए ग्रेड पे रहने वाला है 2800 रुपये और इसमें उत्तर प्रदेश पुलिस में रखे गए हैं 358 पद। और देखिए अब जो कुल योग है यानी कि जो कुल नियुक्ति होने वाली है वो उत्तर प्रदेश पुलिस में होने वाली है 1277 पदों पर। इसके साथ ही सतर्कता अधिष्ठान उत्तर प्रदेश लखनऊ इस डिपार्टमेंट में होने वाली है 52 पदों पर नियुक्ति। तो देखिए आपके लिए एक सुनहरा अवसर है और आप इसमें अवश्य ही अप्लाई कीजिएगा। आप देख लीजिए अपनी एलिजिबिलिटी और उसके अकॉर्डिंगली फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आगे आपको इसका पदों का श्रेणीवार विवरण दे रखा है, यानी कि कैटेगरी वाइज किस तरीके से इसमें पोस्ट को डिवाइड किया गया है। जैसे पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद है तो उसमें देखिए अनारक्षित वर्ग को दे रखे हैं 121 पद। उसके बाद ही आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए 29 हैं। इसके साथ ही जितने भी आपकी कैटेगरीज हैं उनको यहाँ पे बताया गया है, आप इसे नोट कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं आप उसके अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा। उसके बाद जल्दी से नज़र डालते हैं ऑनलाइन आवेदन की जो समय सारिणी है इसके ऊपर। ये तो आपके लिए बहुत ज़रूरी जानकारी है। इसमें पंजीकरण आरंभ होने की तिथि है 1 मई 2021।
इसके बाद पंजीकरण की जो अंतिम तिथि रहने वाली है वो है 31 मई 2021। इसके बाद आवेदन शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो रखी गई है 31 मई 2021 और आवेदन पत्र जो आपको सबमिट करना है उसकी भी जो एंड डेट है वो 31 मई 2021 है। तो इन सभी डेट्स को नोट कर लीजिए, इसके अकॉर्डिंगली आप अप्लाई कर दीजिएगा। तो 1 मई को फॉर्म निकलने वाला है, आप 1 मई से इसे भरना स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो आवेदन शुल्क है वो आपके लिए 400 रुपये निर्धारित किया गया है। इसके बाद हम बात करते हैं अर्हताएं के ऊपर, यानी कि आपकी क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। तो इसमें पहला तो आता है राष्ट्रीयता, यानी कि आपके लिए भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ शैक्षिक एलिजिबिलिटी के ऊपर, तो देखिए पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय पद के लिए आपके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि यानी कि ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता। इसके साथ ही कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन और इसके साथ ही कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकन, तो ये भी आपके पास होना चाहिए। न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी आशुलिपि श्रुतिलेख, ये भी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपको उसको क्लियर करना है। इसके साथ ही या फिर आपके पास सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना या ये आपके लिए आवश्यक है। इसके बाद अगली पोस्ट जो है वो है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद के लिए, यानी कि क्लर्क पोस्ट के लिए। तो इसमें भारत द्वारा विधि स्थापित विश्वविद्यालय से आपके पास स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए, कम से कम 25 शब्द की प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन और इसके साथ ही 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकन आपके पास होना चाहिए। इसके साथ ही आपके पास, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा आपको उत्तीर्ण करनी है या फिर सरकार के द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई और अर्हता है वो आपने धारण कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा यानी कि अकाउंटेंट पद है, तो इसमें बताया गया है कि आपके पास वाणिज्य में यानी कि कॉमर्स स्ट्रीम में स्नातक उपाधि होनी चाहिए, यानी कि आपने बीकॉम ऑनर्स में अगर अपनी ग्रेजुएशन की है तो आप अप्लाई कर सकती हैं। लेखा शास्त्र में प्रास्नातक डिप्लोमा या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता आपके पास हो तो भी आप अप्लाई कर सकती हैं। इसके बाद कम से कम 15 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकन, तो ये आपके पास होना चाहिए। इसके बाद ही कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा आपने उत्तीर्ण करी हो, इसका भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद देखिए आप ये नोट कर लीजिए कि पंजीकरण की अंतिम तिथि तक आपके पास शैक्षिक अर्हता जो है वो पूरी हो जानी चाहिए, यानी कि आपके पास इसके सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। तो जो अपीयर्ड या फिर अपीयरिंग कैंडिडेट्स हैं वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते।
अब इसके बाद बात करें आयु की, तो आपकी जो आयु है वो 1 जुलाई 2021 के अनुसार देखी जाएगी और जो मिनिमम एज रखी गई है वो है 21 वर्ष और जो मैक्सिमम एज आपकी हो सकती है वो है 28 वर्ष। उसके बाद देखिए जो अलग अलग कैटेगरीज हैं उनको किस तरह से एज रिलैक्सेशन दिया है, यानी कि आयु सीमा में जो छूट है वो यहाँ पे दे रखी है। जैसे अनुसूचित जाति के लिए 5 वर्ष की छूट है अपर लिमिट में, इसके साथ ही अनुसूचित जनजाति के लिए जो है 5 वर्ष की छूट है, तो ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद देखिए आगे चरित्र, वैवाहिक परिस्थिति, इन सब के ऊपर जो है डिटेल्स दे रखी हैं, क्या एलिजिबिलिटी है, फिर आपकी शारीरिक स्वस्थता देखी जाएगी। चलिए अब हम नज़र डालते हैं भर्ती की प्रक्रिया पर। तो इसमें देखिए बताया गया है कि आपकी एक ऑनलाइन लिखित परीक्षा होगी और ये परीक्षा जो है ये वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी, यानी कि MCQ based ये परीक्षा रहने वाली है। इसमें कुल 400 अंक रखे गए हैं। इसमें देखिए जो विषय है वो इस प्रकार से है। सबसे पहले सामान्य हिंदी, कंप्यूटर ज्ञान, इसको दिए गए हैं 100 अंक। उसके बाद सामान्य जानकारी, सामयिक विषय, तो इसके लिए भी 100 अंक हैं। संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा के लिए भी 100 अंक रखे गए हैं और मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा, तो इसके लिए भी 100 अंक यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं। इसके बाद आगे बात करें तो जो आपकी लिखित परीक्षा है देखिए उसमें आपको प्रत्येक विषय में 35% अंक लाने हैं और कुल आपको 40% अंक प्राप्त करने हैं। अगर आप इसमें असफल रहते हैं तो फिर आप आगे भर्ती के लिए पात्र नहीं हो सकेंगे। तो इसमें आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा ताकि आप इसमें भर्ती के लिए एलिजिबल हो जाएं। उसके बाद देखिए बताया गया है कि इसमें अगर नॉर्मलाइजेशन की नीड पड़ती है तो उसकी क्या प्रक्रिया रहने वाली है वो आपको यहाँ पे इन्होंने बता दी है। इसके बाद देखिए पुरुष अभ्यर्थियों के लिए जो शारीरिक मानक परीक्षण है उसके क्या मानक रहेंगे वो बताए गए हैं। जैसे पहले बात करें अगर ऊंचाई की, तो जो सामान्य अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थी हैं उनके लिए 163 सेंटीमीटर हाइट बताई गई है और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई बताई गई है 156 सेंटीमीटर। उसके बाद देखिए सीना का क्या मापन है वो यहाँ पे इस प्रकार से दे रखा है। उसके बाद महिला अभ्यर्थियों के लिए क्या शारीरिक मानक परीक्षण रहने वाला है, तो सामान्य अन्य पिछड़े वर्ग और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई रखी गई है 150 सेंटीमीटर। अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए ये ऊंचाई रखी गई है 145 सेंटीमीटर। तो महिला अभ्यर्थियों के लिए वजन रखा गया है 40 किलोग्राम। उसके बाद देखिए आपकी कंप्यूटर टंकन एवं आशुलिपि परीक्षा की जाएगी और इसकी जो डिटेल्स हैं इसको कराए जाने की सारी प्रक्रिया बोर्ड की वेबसाइट पर प्रकाशित कर दी जाएगी, इन्होंने यहाँ पे क्लियर कर दिया है। इसके बाद देखिए आपकी फिर चयन सूची तैयार की जाएगी, आपकी मेरिट लिस्ट बना दी जाएगी, फिर आपकी चिकित्सा परीक्षा होगी, चरित्र सत्यापन होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे वर्टिकल आरक्षण किस प्रकार है वो बताया गया है, आप इसे अपने अकॉर्डिंगली पढ़ सकते हैं डाउनलोड करके नोटिफिकेशन को। ऐसे ही हॉरिजॉन्टल आरक्षण जो है वो किस प्रकार रहने वाला है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब हम नज़र डालते हैं ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया किस प्रकार रहने वाली है, यानी कि आपको कैसे इसमें अप्लाई करना है। तो सबसे पहले तो देखिए आपको जाना है बोर्ड की वेबसाइट पर जो है prpb.government.in। इस वेबसाइट पर जाके आपको मिलेगा कैंडिडेट्स रजिस्ट्रेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। वहाँ पे आपको 3 स्टेप में ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करनी है। सबसे पहले तो देखिए आपको अपनी कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर जाकर सारी डिटेल्स भरनी है। फिर आपको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस है उस शुल्क का आपको भुगतान करना है ऑनलाइन ही। उसके बाद जो तीसरा स्टेप है उसमें आपको अपना आवेदन पत्र जमा करना है, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसे आप सबमिट कर देंगे। इसके बाद जो डिटेल्स है वो आपको दे रखी है कि डॉक्यूमेंट्स आपको किस तरीके से किस साइज़ में कैसे अपलोड करने हैं वो आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। और उसके बाद जैसे ही आपने ये सारी डिटेल्स भर दी हैं, एप्लीकेशन फ़ीस भर दी है, फिर आप अपना फॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। देखिए इसके बाद आपको यहाँ पे एग्ज़ाम का सारा सिलेबस डिटेल में दे रखा है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसमें जैसे आपका सबसे पहला पेपर है सामान्य हिंदी कंप्यूटर ज्ञान, यानी जनरल हिंदी कंप्यूटर नॉलेज। तो देखिए हिंदी में आपके क्या रहने वाले हैं टॉपिक्स, हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं। इसके बाद हिंदी व्याकरण रहने वाली है, मौलिक ज्ञान होने वाला है। व्याकरण में जैसे कि आप देख सकते हैं लिंग, वचन, कारक, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ये सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। ऐसे ही कंप्यूटर नॉलेज में basic computer fundamentals, history and future of computers है, computer abbreviation, Microsoft Office, shortcut keys क्या है। तो देखिए सारा डिटेल सिलेबस आपको मिल जाएगा। इसके बाद देखिए आपका जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स, तो इसमें से क्या टॉपिक्स आने वाले हैं ये आपको डिटेल में दे रखे हैं। इसके बाद आपकी संख्यात्मक परीक्षा जो होने वाली है, मानसिक योग्यता परीक्षा, इन दोनों का सिलेबस यहाँ पे दे रखा है। उसके बाद अगली परीक्षा होने वाली है मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा, तो उसका जो सारा सिलेबस है वो भी आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख सकते हैं। आप इसे डाउनलोड करके अच्छे से नोट कर लेना। उसके बाद देखिए जैसा मैंने आपको बताया था कि एलिजिबिलिटी में आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए कंप्यूटर में। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में तीनों वर्ष रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है, तो क्या ओ लेवल के समकक्ष अथवा ऊपर है? तो देखिए इसका आंसर ये दिया गया है कि ये BSc computer science O level से ऊपर है, यानी कि आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ये उससे ऊपर ही आता है तो आप एलिजिबल हैं। तो इसी तरीके से बाकी क्वेश्चंस भी आप पढ़ सकते हैं। इस टेबल को आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि कोई भी अगर आपके डाउट होंगे तो वो आपके इसी टेबल को पढ़ने से अच्छे से क्लियर हो जाएंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, आज हमने आपके साथ ये नोटिफिकेशन यहाँ पे डिस्कस किया है। आप इसमें जैसे ही ऑनलाइन आवेदन की तिथि आरंभ हो जाएगी आप इसमें अप्लाई करना शुरू कर दीजिएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. नमस्कार।
यूपीएससी की प्रीलिम्स परीक्षा में गारंटीड सक्सेस के लिए भारत का प्रसिद्ध पब्लिशर प्रभात प्रकाशन आपके लिए लाया है यूपीएससी 26 वर्षों के topic wise solved papers. IAS doctor Manish Ranjan की इस बुक में है एक्सप्लेन्ड आंसर्स और ट्रेंड एनालिसिस। इसके साथ ही जरूर पढ़ें यूपीएससी सीसैट, जिसमें है पेपर 2 के 2011 से 2020 के सॉल्व्ड पेपर्स। ये दोनों बुक्स इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। आज ही ऑर्डर करें ऑनलाइन अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से और क्रैक करें यूपीएससी एग्जाम।